स्वागत है आपका अपने चैनल लिया अलेक्टिक में तो आज मैं आपको बताऊंगा हाई स्पीड सिलिंग फैंड जो सबसे छोटी मतलब है चार पोल में आती है मोटर चार वायल रनिंग के चार स्टार्टिंग के उसकी बाइंडिंग कैसे की जाती है डाटा क्या रहेगा स कुछ आपको इस वीडियो में मिलने वाला है तो वीडियो को सुरू से अंत तक देखें तो मैं बता दे रहा हूं आपको जैसे एस सिलिंग फैंड का साइज है छोटी वाली छोटा बलेड में आइस्पीड फैन है चार पोल की होती है चार स्टार्टिंग होते चार रनिंग तो इसका मैं जब जैसे माली ये डाटा तयार किया तो कंपनी का 35 नंबर कांपर में मोटर थी और मैं इसको 35 नंबर कांपर से ही रिवाइंड करने वाला हूं तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले मैं बता दे रहा हूं इसके इस्टेटर की साइज मतलब ये म पहले में मूटा कितनी आए तो यह तकडिवरा जिदून मारे चाहितार तकटरीबई को एक इसको नापा था तो यह मतलब थीख सकते रहे हैं या यम यम चाहिता देख सकते हैं मुटाई है और इसको उसमें हैं गर जाँने को आले पगशना की बात कर रूँ को 거지 पेपर बा और डाटा इसका है 205 टन कापर से 25 नमबर 205 टन जान दीजेगा तो यह जैसे क्वाइल में इसमें डालना कैसे है एक से चार आपका सिंगल पड़ेगा एक से चार मतलब दो सलाट छूटेंगे एक से चार में सिंगल एक बार पड़ेगा और एक से चै में आपका दो बार पड़ेगा मतलब तीन चकर में पड़ेगा तो एक साचे चै में दो चकर मैं डाल के आपको भी दिखाता हूं कैसे डालना है अब यह श्टार्टिंग का क्वाइल है देखिए हاخ dice का मैं डालने जा रहा हूं तो डालने के लिए कि मैं क्वाइल को ऐसे रख लिया हूं और इसके उपर लगाऊंगा भी कट करके क्वाल में डाल दूँ तो इसमें क्या है मैं देखिए इस शुरू वालतार है मतलब इन वायर है जहां से हम वायर लपटना शुरू करते हैं और देखिए एक वायर से जुड़ा हुआ तार है तो इन वालतार मैं आप उस साइड में रखूंगा चाहे तो आप अपनी तरफ भी रख सकते हैं बस इसमें ध्यान देना पड़ता है तो मैं उधर रखके आपको बताता हूं अभी एक सलाट में किसी में डालिये और एक सलाट में दो मतलब दो गुरूप छोड़के दो पले भी सप्रेटर ढाल देता हूं इसका अपको बताए तो मैं जेसे आउटर डाया इसका आउटर डाया यहां से यहां तक आप नापेंगे, तो 8 is 8 centimeter, 8 channel है यहां से यहां तक धी, जूरी मतलub है, यहां लंबाई में, 8-8 centimeter है और तो quail का साउज मतलब मैं पनाया हूं, यह लंबाई है, quail की गुलाई में, quail की लंबाई में मैं बता दे रहा हूं कितना centimeter है, तो देखिए मेरा एक से चार में एक प्वाल पड़ गया और एक से छै में आपका एक दो चक्कर पड़ेगा तो इसको घुमाना कैसे उधर वाला उधर वाला साइड का अपनी तरफ लाएं जैसे मैं ला रहा हूं देखिए इसमें डाल दिया एक से छै में और इधर देखिए उसके उपर एक से छै में ऐसे चार स्टार्टिंग के क्वाल पड़ेंगे उपर से चार रनिंग के जब मैं रनिंग डालूंगा तो आपको रनिंग का भी क्वाल का डाटा बता दूंगा इस्टार्टिंग का मैं बता ही दिया है अब देखिए ऐसे डालने के मुतलब एक बार एक कोईल में आप डाल लीजिए देखिए यह आराम से पड़ जाएगा पिश्मी कुछ करना भी नहीं है देखिए खुला टाइट करके आप ठीदे मुतलब खुला खुचना पड़ेगा टाइट करके डालेंगे तो तभी यह पड़ेगा त्यापर इसलिए मैं तेदम शिक्स साइज बनाया हूं इसका माली यह इस्ट्रा बनाँगा तो फित तार इस्ट्रा जाएगा तो देख सकते हैं और देखिए दो गुरूप में अभी एक कोईल पड़ेगा रलिंग का तो यह तूरा दीख रहा है औ और मैं एक कोईल डाल चुका हूं और दूसरा कोईल डालने के लिए देखिए क्या करना पड़ेगा आपको कोईल ऐसे सिधा नहीं डालना है मैं उसको सिधा डाला था ऐसे तो आपको क्या करना इस वायर को उलटके इस साइड में लाना है कोईल को एक बर पलट लिजिए औ और जो आउटर निकला है इस क्वाइल से हमारी तरफ आएगा तो ध्यान दीजिएगा आप भी देखिए कैसे पड़ता है दूसरा मतलब एक क्वाइल सीधा पड़ेगा एक क्वाइल उल्टा तो एक इसमें छूटेगा और फिर एक से शुरू होगा चार में एक टर्न पड़ इस पंखे का मतलब चार पोल में तक्रीब आर्पीम माना जाएगा तो 1440 के आसपास हो जाएगा हाई स्पीड है अब इसमें कांपर में क्या है थोड़ा आप जल्दी जल्दी भी काम कर सकते हैं इसमें वायर टूटने का डर नहीं रहता है मैं बताता हूँ है अल्मोनियम म अधी देखेगा है अधी देखेगा है अधी फलट लिया मैं को आप पलटने के बाद कि इसमें आगया अब सेपरेटर इसमें डाल नेंगे यह अपना एक से छॉय कोईल है अधी से में इसी तरह पुरा रणिंग इस्टार्टिंग का क्वाईल पुरा डल जाएगा उसके ब है और डालते समय तेक्षी का ध्यान दीजिए कि को आपका कहीं मतलब ठूके ना एक भी वायर नहीं तो बाद में जित्कत हो जाएगा घूनने में तो जैसे कि यह दो क्वाईल पड़ गया अब माल लीजिए जैसे इसका आउतर निकला तो अभी यह से सिधा सिधा मतलब इ जो आउटर निकलेगा उधर ही रहा जाएगा और जो क्वाईल में जूडा रहेगा अपनी तरफ पर आजाएगा एक सीधा पड़ेगा एक पलट के डालना पड़ता है तो दो के तीसरा क्वाईल मेरा स्टार्टिंग का एक सचा ज्यान से देखेंगे तो तूरा मतलब वीडियो सही से तो आपको भी समझ में आ जागा कैसे इसकी बाइंडिंग करनी है और जैसे जैसे इस्टेटर की मुटाई बढ़ेगी वैसे वैसे क्वाईल का साइज ठिक्स नहीं होता है नाप के निकलना पड़ता है बढ़ते ही ज इतने मोटे स्टेटर में इस साइज परियोंग कर सकते हैं बाकि अगर आपका स्टेटर साइज मूटा हो गया तो आप अको बनाएंगे तो ठोटा पड़ जाईगा है है फिर्पिसरा कोय बी है कै पॉर एक है कैक तयार हो गया कि पूरा खुच के टाइक करके आपको श्लाट में डालना है हाँ अलमुनियम रहेगा तो पुड़ा माली ये आरांध करना पड़ेगा अलमुनियम में क्या होता है कि वायर ज्यादा क्षीचने पर धिक्कत हो जाता है आई एक दो थीन एक सीधा एक उल्टा एक सीधा ठीक और मेरा लास्ट को यह करता हूं हैसे अ कि नुद्धलग फल्टलने के यह इदिशा में तो यह देखिए यहाँ से निकला और वायर अना उससाइड में गया है इससाइड में जाना चाहिए तो एक से चार में एक बार, एक से शै में दो बार तो देखिए गार, अब आई स्टार्टिंग का दोनों कॉयल भर के तयार हो गया और देखिए, एक लीड मेरा इहां से निकला है, तो सेम एक लीड आपका इस साइट से तो इस साइट से निकलना चाहिए मतलब पास-पास से नहीं निकलना चाहिए, एक चीज का ध्यान दीजिएगा, और देखिए, इस स्टार्टिंग मेरा हो गया है अब इस स्टार्टिंग का वायर, ये लीड वायर मैं इसमें लपेड देता हूँ, अब एक काम करना पड़ता है, माली ये एक वायल भर गया है, तो इसको सप्रेट करना पड़ता है, अलग, मतलब सप्रेट करने के लिए आप है, या तो काटन टेप इसमें चीपकाईए, या तो काटन टेप से इसको ऐसे घुमा घुमा के अंदर से बान लिए, या तो आप मतलब किसी तरह से भी, या तो आप क्वायल बानते समयें इसमें पेपर डाले के बान लिए, तो मैं क्या करता हूँ इसको, कि डारेक्ट पेपर ही चिपका देता हूँ, पेपर चिपका क माली जे काम करते हैं तो टाइम मतलब खुम लगता है अब टाइम बचाने के लिए मैं ऐसा काम कर रहा हूं माली जे आप जैसे भी अच्छे से अपना बनाएए तो मैं इसको अच्छे से टेप का ले रहा हूं अब इसको माल लिए हाई क्वाल्टी में आप कालना चाहते हैं तो आप एक काम करते हैं आप बढ़ियां से काटन टेप द्वारा यह कपड़े वाला काटन टेप आता है उससे घुमा घुमा के बांद सकते हैं अब मैं देखिए एक चक्र नहीं इस पे मतलब दो तीन चक्र लपेड दे रहा हूंके कि ताकि मतलब पेपर जलने का इतना चांस कम हो जाए ऐसे आप लपेड दीगे तो आपका रणिंग से और स्टार्टिंग से बिलकुर मतलब टच नहीं होगा आपका हूँ देखिए मतलब कितना जल्दी हो गया ऐसे भी कर सकते हैं बढ़ियां सवाल निस कर देंगे कोई दिकत नहीं आता है मैं बहुत पंखे ऐसे डाल के भर च करते हैं तो आपको काई चकर मतलब चढ़ा चढ़ा के लपेड़ना पड़ेगा एक चकर मतलब पेड़ी ये पतला हो जाएगा जल जाएगा तो मैं अब इसको उपर से रणिंग कॉयल इसका डाल देता हूँ और मैं इसका भी दाटा आपको पता देता हूँ तो देखिए का डाटा है मैं इसका टन गिंती करके इसमें लगाया हूं तो आपका स्टार्टिंग था 205 टन ठिक और यह रणिंग मेरा एक पॉयल में टन है 225 टन रणिंग है बाहर पड़ेगा रणिंग 225 टन है 35 नंबर कहां पर से तो आप यह साइज में बिंदास आप यह डाटा परिय द आप ही तो वीडियो को जरुर लाइक कीजेगा और चैनल पर ने है सब्सक्राइब जरूर कीजेगा तुकर यहां से management कोरा दालना चालू किया था तो फिर ही से में फिर से श्टार्ट करूंगा तो हिसे चार में ज़ो अपना श्तार्टिंग कॉल पड़ा है उसे के उपर ठीक देखिए किया इस्टार्टिंग कोया हमने डाला है एक सचार मतलब उसमें जो लाश्ट वलकक्षवाल दो है तो उसको छोड़ देना है और एक कोय इस्टार्टिंग में ही रणिंग का डाल देना है ऊपर से और उसके बाद उपर से स्प्रेटर आप चढ़ा सकते हैं तो तो मैं सेपरेटर के लिए देखिए पेपर कॉट पार रहा है, हो गया, अब रणिंग डालना चालू करेंगे, मैं इसको बांद होते हैं, आपको लूप उप निकाल के भी बता दूँगा कैसे निकालना है, तो देखिए, जैसे मैं स्टार्टिंग में उस साइड में शुरुवाती लीड जो है, इन वाला इनर वायर, हस्ट कॉइल का, तो उस साइड में रखा था, तो इसको भी उसी साइड में रखूँगा, तो देखिए, एक कॉइल मेरा, उसी में स्टार्टिंग वाले में ही इद स्टार्टिंग कॉयल से इसका फर्मे का साइज कॉयल का पूरा फर्मे का साइज आधा इंच बढ़ा के रखना पड़ता है आधा इंच से थोड़ा और आप बढ़ा सकते हैं मतलब ज्यादा मुद बढ़ा है आधा इंच बढ़ा लीजिए तो मेरा 14 अगर इंच था तो एक साड़े 14 इंच मैंने करके रखा है क्योंकि यह अगर छोटा बनेगा तो कॉयल इसमें थोड़ा टाइट आने लागेगा पड़ा नहीं पाएगा तो देखिए मैं इसका रनिंग का पाला कॉयल कि मतलब ऐसे जैसे ड़ने के बाद थोड़ा दूसरा चकर डालने के बाद थोड़ा आप पर कॉयल को खीच के ऐसे टाइट कर लिए अगर कांपर में आप तो इतना थाइट खीच भी नहीं सकते हैं और डाटा की बात करें तो अल्मुनियों में भी सेम डाटा लगा सकते हैं बस कोयल का साइज थोड़ा उसमें हलका सा बढ़ाना पड़ेगा देखिए अब मैं इसको इदम फिक से साइज बनाया हूं तो फूरा टाइट ही जाएगा क्योंकि माल लिजे कापर है तो इसको थोड़ा टाइट इसलिए बनाया है कि माल लिजे तारे इस्ट्रा नुक्स खर्च मतलब मत बढ़े थोड़ा इसाथ नहीं जितना ही आप तार इस्ट्रा बढ़ाएंगे आपका खर्च बढ़ता जाएगा कोई फायदा उससे है नहीं तो देखिए टाइट बनाने के वज़़ा से थोड़ा मतलब टाइट ही जा रहा है कोईला देखिए एकदम साटिक साइज है स्यम बस सिर्फी इसमें मैं क्या कि हूँ आधा इंचे लंबाई बढ़ाया हूँ कोईल साइज का आधा इंचे बढ़ाने पर मेरा कोईल एकदम स दालने में तो आप पीवी सी का भी इस्तिमाल कर सकते हैं कि पीवी सी कड़ा होता है जल्दी लग जाता है, पहला कोईल अगया दूसरे कोईल को क्या करेंगे अ कि वी中共 को भी पलोट֌ के डालना हैνοर चलव धातए कोईल आ या क இ सीरह कर लें इसका बद आइसके पलोट ले इसमें डालना है हाँ इस्टार्टिंग वाले में एक सचार डालना है और एक सचार डालने के बार एक सच्छा है तो क्या होता है माली ये इसमें का अगर लूप आपका ये वाला है अगर टाइट जाये तो थोड़ा कौईल को आप इधर से खीचिए इधर से खीच के मतलब इसको ज्यादा मत खीचिए नहीं तो एवाला आपका लूप इधर से आया है जो क्वाइल का तूट जाएगा तो देट है मैं पहले इक वाइल को पूरा टाइट कर ले रहा हूँ णोलिया है टाइट करने के बाद अब भुमा रहा हूँ तो रहा है और लत गोद्वक्त fist तो मैं इसी सलाट में पहले डाल ले रहा हूँ, अब इसमें डालने के बाद एक सप्रेटर, सप्रेटर डालने के बाद, देखिए इहार थोड़ा आएगा तो ये टाइट मनाएगा, फूरा खिंच लीजिए, कहां पर है कोई जिसक वाला बात नहीं है, 35 नंबर कहां पर है अब ये लास्ट कॉयल में मतलब फड़ा टाइम लगता है क्योंकि तार जो होता है मूड जाता है हलका हलका है, तो धीरे धीरे हलका हलका लकड़ी की मदद से आप फठी ठीक मदद से कीजिए, ऐसे, लोही में ज्यादा मतलब टच मक कराई ये कॉयल को कट जाएगा, और प अब दूसरा कॉयल पर के तायार हो गया, अब तीसरा को देखिए, उसको पलटे हैं तो इसको सिधा डालना है, सिधा डालने के लिए आप पड़े कॉयल को समझ दीजिए, ऐसे देखिए, सिधा हो गया, अब पड़े स्टार्टिंग वाले में डाल देंगे, अब सब्सेटर संड़ाने के बाद एक यो ऊसुलै को से निकला आय तो टाइच हो रहा है तो आप इसरे पहले इहार से खेट कर दो पाले तो कोई सीधा कर लिए ठीक कोई सीधा हो गया अब इधर से नौ खीच को आप इस साइड से ही क्षीच के कोई को ला सकते तो देखिए मेरा कार बच गया मतलब खीचाया नहीं पूरे पाले ही कोई को खीच लिए खीचने के बाद पूसरे एक सच्छाय वाले में डाल दीजिए डालने के बाद थोड़ा दाब दीजिए दाबने के बाद इसमें लाएए इसमें लाएने के बाद खोड़ा टाइट कीजिए टाइट करने के बाद इसको आप तारमी तला है इसको आप यससे पलट सकते हूं तो पलट कर इधर बहुत ज्यादा इसका मुटलग कठीन तो बाइंडिंग नहीं है फिर भी माली जी आप अगर नहीं है तो आपको फोड़ा ध्यान से देखना पड़ेगा तो मेरा देखिए टेप किया हुआ आ रहा है इसमें तो मैं इसको उकाच लेता हूं नहीं तो यह जाएगा नहीं तार तो है तो इसको जिवे दिरे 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 एकदम आराम से हांत से ही च लागया अब इस में भी Depla degli ढख़्यान ना है तीसरा qail अपना तजिहार हो गया रोणिंग का अब इसको मैं क्या करता हूं यह सीधा हो गया अब इसको प्लेट लेंगे लाइट को आल है प्लेटिंग के बाद एक से चार में एक बार तो एक बार मैं इसको सफ्वेता डाल देता हूं देखेंगे में इसको मैं क्या डाल दिआता हूं तो मतलबह सेकंड का भी मेरा तो निकल ला Shaus मतलबियूब्ई निकल लिए और जैळे इस्में पर केइफाण लगएगा गरां में कीच़ण बंद या तो मैं आपको वजन भी गता देता हूं कितना तार इसमें लगा है टोटल तो इसमें लगभग मानिए आपका दो सो 30-40 गराम के आसपास तार लगा है तो ऐसे आप लगभग में मान सकते हैं पंखत तयार हुआ है तापर तार से 35 नंबर से देखिए मैं इसको डाल हुदिया जाल दिया और एकदम से में कंपणी का डाटा है कि स्टार्टिंग में आप 205 टर्न कंपणी का डाटा है और das is sa करता है हूं आपको रनीं में है 225 टन कंपनी का टाटा है और एक से चार में एक चक्कर एक से च्छे में दो चक्कर वाइल पड़ रहा है अब इसको डालना पड़ेगा इसे टेप मैं निकाला नहीं हुए टेप तो वज़ा सुपड़ा ठाइट हो रहा है कोई बात नहीं मैं दिदे धिरे क्वाइल कोई बाहर करके टेप टेप निकाल ले रहा हूं तब आराम से चला जाएगा टेप खुलना ही पड़ेगा कोई बांते वक्त मैं टेप लगा देता हूं ताकि क्वाइल इधर उदर भी खरे ना अब देखिएगा अमाली यह थोड़ा टाइट हो रहा है तो थोड़ा आप और ऐसे दाब के क्वाइल को बैठा सकते हैं बैठा के इसके बाद डालीए अब लास्ट है मतलब सप्रेटर डालके अब इसको धागा में मारने जा रहा हूं धागा मारके अब देखिए फाइनाल हो गया है इसका मैं आप फुल के दिखादे रहा हूं गया तो जब वालिस करेंगे तो आप पेपर को हलका-बालका अप ऐसे अलका-बा लीजिये ऐसे ऐसे तो पेपर आपका अंदर चला जाएगा देखिए ऐसे डवाना है तो अब एक दू लूप हमारा रनिंग का बाहर आके निकला है दो सो पचीश टंड का लूप है रनिंग का तो यह कम से कम तार में इसको बाइंडिंग कर दिया है और ज्यादा बढ़ा करेंगे तो फिर दिक्कत भी होगा माली यह बारिंग रहता है फिर बाडी में भी जगा भी देखना पड़ता है तो इसके वज़ा से क्वाइल आप जितना ही सटा के डालेंगे उतना ही अच्छा है मैं पुरा धागा हूगा मारका इलिट निकाल लेके और तैयार कर दिया हूं मैं इसको आपको चेक भी करा-देता हूं और यह मीनठ मे देखे स्टार्टिंग के लिए मैंने बन के तैयार हो गयी है और देख सकते मैं इसका पेपर भी हलका सब दबा दिया हूँ तो मैं अब इसको वानिस कर दूँगा और देखिए कितना कोईल मतलब छोटा बना है अच्छा बना है और बैरिंग का साइज देखिए बाहर निकल गया इधर से भी बैरिंग का पूरा जगा बन गया है डालने के लिए कहीं टच नहीं करेगा तो वीडियो अच्छी लगी हो तो भाई वीडियो को लाइब जरूप कीजिएगा और चैनल को सस्क्राइब कीजिएगा वीडियो देखने के लिए दोस्तो धन्यबाद जैए